हेलो फोर्थ क्लास तो आज हम पढ़ रहे हैं ईवीएस ईवीएस में फाइव चैप्टर तक आपके हो गए थे तो नेक्स्ट है सिक्स चैप्टर जिसका नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ़ एयर मतलब प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं? गुण। एयर मतलब हवा। हवा के गुण। तो सिक्स चैप्टर क्या है? प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ एयर इसमें हम हवा के गुणों के बारे में एयर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है? तो यहाँ पर मैंने कुछ फीचर्स बताए हैं। हवा क्या होते हैं? हवा में क्या होते हैं? कुछ अद्वितीय और मुख्य विशेषताएँ होती है हवा की। कुछ यूनिक और कुछ सेलाइंग फीचर होते हैं। तो देख ले, यहाँ पर हम पॉइंट देख लेते हैं, फिर चैप्टर में हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है? तो इसके फीचर्स कौन कौन से होते हैं? वेटेज ऑफ़ एयर मतलब हवा में वज़न। एयर एंड गैसेस हवा और गैसेस। एयर एंड लाइफ हवा और लाइफ। एयर ऑक्यूपाइज स्पेस कि हवा जो है वो क्या करती है? स्पेस ऑक्यूपाई करती है, स्पेस लेती है। इनविजिबिलिटी की दिखाई नहीं देती है। एयर एग्जर्ट्स प्रेशर की हवा दबाव बनाती है। Air pushes in all direction हवा हर डायरेक्शन में पुश करती है। और लास्ट और एट है इनफ्लेमेबल मतलब ज्वलनशीलता। ठीक है तो ये इसके पॉइंट थे। तो चलिए हम आ जाते हैं चैप्टर में। चैप्टर रीड करते हैं। Properties of air page number है आपके ट्वेंटी सिक्स चलो शुरू करते हैं। All the living organisms, human beings, animals और plants and trees depend on air for their survival. जितने भी लिविंग लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं लिविंग पर्सन जो भी लिविंग थिंग्स होती है, वो सब क्या, जैसे कि ह्यूमन बींग्स हो गए मतलब मनुष्य, जानवर प्लांट्स हो गए, पेड़ हो गए, ये सब क्या करते हैं, अपने सर्वाइवल के लिए, ज़िंदा रहने के लिए हवा के ऊपर डिपेंड करते हैं। It is an abstract object यह एक निराकार ऑब्जेक्ट है मतलब इसका कोई आकार नहीं होता है, हवा का कोई आकार नहीं होता है। It can neither be seen nor touched nor smelt nor tasted इसको ना तो देखा जा सकता है, ना ही छुआ जा सकता है, ना ही इसको स्मेल किया जा सकता है, सूंघा जा सकता है, और ना ही इसको टेस्ट किया जा सकता है।
The air has certain unique and salient feature. तो हवा में जो होते हैं तो क्या होते हैं, अद्वितीय और मुख्य विशेषताएँ होती है। हवा की जो विशेषताएँ होती है वो बहुत ही अद्वितीय, मतलब इसके समान किसी का फीचर नहीं होता है। मतलब इसका, इसके जो फीचर्स विशेषताएँ होती है वो बहुत ही अद्वितीय और बहुत ही मुख्य होती है। These are, तो अब हम देखेंगे इनके बारे में। तो हवा क्या होती है, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो भी होते हैं, जो भी जीवित चीजें होती है, चाहे वो मनुष्य हो, प्राणी, जानवर हो, पेड़ हो, पौधे हो, जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सब के सर्वाइवल के लिए वो किस पे डिपेंड करते हैं, हवा के ऊपर डिपेंड करते हैं। और हवा क्या है, एक निराकार, मतलब जिसका कोई आकार नहीं होता है, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है हवा जिसका कोई आकार नहीं है। हम हवा को ना तो देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना उसको सूंघ सकते हैं और ना ही उसको टेस्ट कर सकते हैं। मतलब हम उसको टेस्ट करके नहीं बता सकते इसका स्वाद कैसा है, समझ गए। और हवा में क्या होते हैं, बहुत ही अद्वितीय और मुख्य फीचर्स होते हैं। तो हम देखते हैं, पहला है weightage of air. Air has certainly weight, तो हवा में निश्चित रूप से वजन होता ही है। This is clear from the fact that is a deflated ball and the other ball with air in it are weighted. तो इस, इस बात को क्लियर करने के लिए हम एक प्रयोग करते हैं। हम देखते हैं कि एक डिफ्लेटेड बॉल होता है, मतलब डिफ्लेटेड मतलब बिना हवा का, एकदम फ्लैट, बिना हवा का बॉल लेते हैं और एक दूसरा बॉल लेते हैं जिसमें क्या होती है, पूरी हवा भरी होती है, ठीक है। तो हम एक बॉल लेते हैं जो एक, एक बॉल है उसमें तो क्या है, बिल्कुल हवा नहीं है, और एक बॉल है वो पूरी हवा से भरी हुई है। और फिर हम इनका क्या करते हैं, वेट करते हैं तराजू में। तो क्या होगा, तो ज-, जो बॉल पूरी हवा से भरी हुई है वो क्या होगा, वजन में भारी होगा बिना हवा वाले बॉल से, ठीक है। तो इससे पता चल गया ना कि हवा में भी क्या होता है, वजन होता है, ठीक है। तो एक बात प्रूव हो गई कि हवा में वजन होता है। नेक्स्ट देखते हैं इसका एयर एंड गैसेस। हवा में गैसेस होती है वो देखते हैं। Air consist of a number of gases. हवा में बहुत सारी गैसेस होती हैं। Among them oxygen is one such gas, और इन सब, इन सब में एक गैस होती है oxygen. It is regarded as life providing, life providing gas, और ऑक्सीजन को हम लाइफ प्रोवाइडिंग गैस भी कह सकते हैं। The life on the earth is totally depend upon it, और इस पृथ्वी पर जो जीवन संभव है वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन की वजह से ही संभव है।
The analysis of air shows that it is, अगर हम एयर का एनालिसिस करें तो हम देखेंगे कि इसमें नाइट्रोजन होती है कितनी? 78 परसेंट, ठीक है? ऑक्सीजन होती है 21 परसेंट और अदर गैसेस माने तो वो होती है जीरो वन परसेंट, ठीक है? These other gases include hydrogen, helium, carbon oxide and so on. और अदर गैसेस में हम मान सकते हैं कौन कौन सी अदर गैसेस में आती है? हाइड्रोजन, हीलियम, कार्बन डाइऑक्साइड और भी जो गैसें हैं वो सब इसमें आती है अदर गैसेस में, ठीक है? तो सबसे ज्यादा क्वांटिटी कौन सी गैस की है यहाँ पर? नाइट्रोजन की, उसकी है 78 परसेंट। और ऑक्सीजन की कितनी होती है? 21 परसेंट, जबकि सबसे इंपॉर्टेंट गैस होती है ये, लेकिन इसकी क्या है? 21 परसेंट होती है इसकी। और अदर गैसेस होती है 0.1 परसेंट या 0.1 परसेंट कह सकते हैं हम, ठीक है? देखिए यहाँ पे चार्ट में बता रखा है। अब हम देखते हैं इसका तीसरा फीचर, वो है एयर एंड लाइफ, कि हवा जो होती है वो जीवन के लिए बहुत ही जरूरी है, बिना हवा के जीवन संभव नहीं है। तो कैसे देखते हैं? Living being survive on air, तो जो भी लिविंग बीइंग्स होते हैं वो हवा के द्वारा ही अपने आप को जीवित रख पाते हैं, बिना हवा के वो जिंदा नहीं रह सकते। Oxygen present in air provides life to one and all, और हवा के अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है ना वो ही सभी को जीवन प्रोवाइड करवाती है। सभी के जीने की वजह ऑक्सीजन ही होती है जो कि हवा में प्रेजेंट होती है। It is needed for breathing, बस आवश्यकता ये होती है कि आपको ब्रीथ करना होता है। आप ब्रीथ करोगे तब क्या करोगे? ऑक्सीजन लोगे और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ोगे, तो आपको ब्रीथ करना पड़ेगा। आप ब्रीथ करोगे तो आप ऑक्सीजन गैस ले लोगे वहाँ से। तो एग्जाम्पल देखो यहाँ पर, इसको प्रूव कैसे होता है। If an insect is closed in an air sealed bottle, अगर आप एक इंसेक्ट को लो और इसको क्या करो, एक एयर टाइट बोतल होती है ना, एक बोतल में डाल दो और अच्छे से टाइट ढक्कन उसका बंद कर दो, ठीक है। तो एयर टाइट बोतल में डाल के उसको बंद कर दिया अच्छे से, it will not survive for long. तो क्या होगा, वो जो इंसेक्ट है वो ज्यादा समय तक जिंदा नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि उस बोतल के अंदर जितनी हवा होगी ना, आपने बोतल के अंदर डाला और ढक्कन बंद कर दिया, तो बोतल के अंदर थोड़ी बहुत हवा रहेगी ना, वो क्या करेगा, थोड़, थोड़ी देर तक जिंदा रहेगा उस हवा के सहारे। उसके बाद उसमें हवा खत्म हो जाएगी, हवा ही नहीं रहेगी, हवा कहीं से आ ही नहीं रही है बोतल में, तो फिर उसको आ, सांस लेने के लिए ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी, क्योंकि एयर टाइट बोतल में तो हवा ही नहीं है, है ना। तो फिर वो क्या होगा, थोड़ी देर बाद मर जाएगा, वो ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रहेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं एयर ऑक्यूपाइज स्पेस, कि हवा जो होती है वो स्पेस लेती है, जगह घेरती है।
It is clear that air has weight तो यह क्लियर हो गया है कि हवा में वज़न होता है। It is also clear that everything that has weight occupies space और यह भी क्लियर है कि चाहे वो कोई भी चीज़ हो, जिसके अंदर वज़न है, जो वज़न में है, वो क्या करेगी? जगह तो लेगी। चाहे छोटी सी बॉल से लेकर आप कोई भी बड़ी चीज़ देख लो, ठीक है ना? कोई भी चीज़ जिसमें हल्का सा भी वज़न है, वो अपने वज़न के हिसाब से जगह घेरती है। It is proved from the fact when air is blown into a balloon it gets bigger and bigger और यह इस फैक्ट से प्रूव हो जाता है कि जब हम किसी बलून में, कोई बलून है, गुब्बारा है, उसके अंदर हवा डालते हैं तो वो धीरे धीरे बड़ा होता जाता है और और बड़ा होता जाता है। This prove that air blown has occupied space तो यह प्रूव होता है कि हवा जो होती है वो क्या करती है? स्पेस लेती है, जगह लेती है। ठीक है ना? अगर आप बलून देख लो, अगर एक बिना हवा, आपने हवा नहीं भरी है, वो बलून आपने रखा है, ठीक है? वो थोड़ी सी जगह में आ गया। फिर आप उसके अंदर हवा भरोगे, जैसे जैसे हवा भरोगे, थोड़ी सी हवा डाली, वो उतना स्पेस लेगा। और ज़्यादा हवा डालोगे उसके अंदर, वो बड़ा होता जाएगा, वो जितना ज़्यादा बड़ा होगा, उतना ज़्यादा स्पेस लेता जाएगा। तो इससे प्रूव हो गया कि हवा स्पेस ऑक्यूपाई करती है, लेती है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट इसका फीचर है इनविजिबिलिटी। इनविजिबिलिटी मतलब दिखाई नहीं देती है है ना? जो दिखाई नहीं देता है वो क्या है? हवा है ये। इनविजिबिलिटी इसका क्या है? एक इंपॉर्टेंट फीचर है। तो देखते हैं another unique feature of air is that it is not seen और हवा का जो अन्य यूनिक फीचर जो है वो क्या है? इसकी इनविजिबिलिटी यह दिखाई नहीं देती है, यह इसका एक यूनिक फीचर है। It is invisible यह इनविजिबल है। It is so because gases present in the air are colourless और यह क्यों, और यह इनविजिबल क्यों है? इसलिए है क्योंकि हवा के अंदर जो गैसेस प्रेजेंट होती है ना, अभी हमने पढ़ा था नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, अदर गैसेस में हाइड्रोजन, हीलियम, कार्बन डाइऑक्साइड और भी अदर गैसेस जो भी जो भी गैसेस होती है। तो हवा के अंदर जो भी गैसें प्रेजेंट होती है ना, वो सब क्या होती है? कलरलेस होती है। मतलब इन गैसों का कोई कलर नहीं होता। सारी गैसें क्या होती है? कलरलेस होती है, इसीलिए हवा का कोई कलर नहीं होता। हवा क्या होती है? इनविजिबल होती है। ठीक है? So it is not visible तो यही कारण है कि विजिबल नहीं होती है। तो अगर आपसे पूछे कि हवा हमें दिखाई क्यों नहीं देती है तो आप बोलोगे क्योंकि हवा के अंदर जितनी भी गैसें प्रेजेंट होती है, वो सब क्या होती है? कलरलेस होती है। तो यही रीजन होता है कि हवा हमें दिखाई नहीं देती है। ठीक है?
अब नेक्स्ट हम देखते हैं इसका फीचर एयर एग्जर्ट्स प्रेशर कि हवा दबाव बनाती है। देखते हैं it is a fact that everything that has weight and occupies space also exerts pressure तो यह फैक्ट बिल्कुल सही है कि जो भी चीज़ वज़न में है, वो क्या करेगी? स्पेस ऑक्यूपाई करेगी, जगह लेगी वज़न में तो और वो जगह लेती है, और तो क्या होता है, उनमें प्रेशर का दबाव भी होता है एग्जर्ट प्रेशर यह भी उसमें प्रेजेंट होता है। तो देखते हैं try it take a glass filled with water up to the brim तो हम एक ग्लास लेते हैं और उसको किनारे तक पानी से भर लेते हैं। मतलब एक पूरा ग्लास, एक ग्लास लेते हैं और पूरा पानी से फिल कर लेते हैं, ठीक है? Press a cardboard on the top of the glass और फिर हम क्या करते हैं? ग्लास के टॉप पर एक कार्डबोर्ड लेके उसको प्रेस करते हैं, दबा देते हैं, ठीक है? तो ग्लास पूरा पानी से फिल किया, उसके ऊपर एक कार्डबोर्ड लिया और प्रेशर के साथ दबा दिया ग्लास के ऊपर, ठीक है? Turn the glass upside down over sink और फिर हम ग्लास को क्या करेंगे? सिंक के पास ले जाएँगे और सिंक के ऊपर क्या करेंगे? उस ग्लास को उल्टा कर देंगे, ठीक है? Remove the hand from the cardboard और फिर हम क्या करेंगे? कार्डबोर्ड के ऊपर से अपना हाथ हटा लेंगे, ठीक है? It will be seen that neither water nor the cardboard falls तो हम क्या देखेंगे कि हम देखेंगे कि ना तो वो कार्डबोर्ड नीचे गिरता है, ना ही ग्लास का पानी नीचे गिरता है। क्यों? क्योंकि प्रेशर की वजह से, ठीक है? तो आप ऐसा ट्राई करके देखना है, ग्लास पूरी पानी से फिल करना, फिर एक कार्डबोर्ड लेना, उसको प्रेशर से प्रेस करना ग्लास के ऊपर, ठीक है, अच्छे से। और उसके बाद आप सिंक के ऊपर ग्लास को उल्टा करोगे, फिर अपना हाथ कार्डबोर्ड से हटा लोगे। तो आप देखोगे कि ना ही कार्ड कार्डबोर्ड नीचे गिरता है, ना ही ग्लास से पानी नीचे गिरता है, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे देखो, प्रूफ। तो इससे क्या प्रूफ हो गया? It is because air exerts pressure on the cardboard in upward direction. यह इसलिए हुआ क्योंकि हवा ने कार्डबोर्ड के कार्डबोर्ड के ऊपर ऊपर की दिशा में प्रेशर डाला, इसकी वजह से यह सब संभव हुआ। नेक्स्ट हम इसका फीचर देखते हैं, air pushes in all direction. हवा हर डायरेक्शन में पुश करती है, सभी डायरेक्शन में।
Another important feature of air is that it pushes object in all the direction. तो हवा का दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर क्या है? एक अन्य, दूसरा नहीं सॉरी हवा का एक और अन्य इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि हवा किसी भी ऑब्जेक्ट को सारी डायरेक्शन में क्या करती है? पुश करती है। तो देखते हैं try it take an empty can एक खाली कैन ले लो। Insert a balloon in it और फिर उस कैन के अंदर क्या करो? एक बलून डालो। And blow air into it to fit the can और फिर उस बलून के अंदर आप हवा डालो। इतनी हवा डालनी है कि वो बलून जो है वो उस कैन के अंदर बिल्कुल फिट आ जाए, आपको उतनी हवा डालनी है। Tie the balloon and lift the balloon by its neck और फिर उस बलून को अच्छे से बाँध दो और फिर इस बलून को क्या करो आप? उसकी नेक से क्या करो? लिफ्ट करो, पकड़ लो, उसको लटका दो। Tin can also gets lifted with the balloon तो टिन कैन क्या होगा कि वो भी बलून के साथ क्या हो जाएगा? लिफ्ट हो जाएगा, लटक जाएगा। ठीक है, इससे क्या प्रूफ होता है? It so happens because air inside balloon is present on all the side of the tin can. तो ये इसीलिए पॉसिबल हुआ क्योंकि हवा जब हमने बलून में डाली थी तो हवा उस बलून के चारों तरफ़ इकट्ठी हो गई थी। ऐसा नहीं है कि एक जगह पे जाके, एक ही साइड में। चारों तरफ़ गई थी ना वो हवा, ये इसीलिए प्रूफ हुआ तो, तो इसलिए ये प्रूफ होता है कि हवा जो है वो सभी डायरेक्शन में जाती है। आप देखो नेक्स्ट इनफ्लेमेबल मतलब ज्वलनशीलता। Air is a good agent of fire हवा जो होती है वो फायर की बहुत ही गुड एजेंट होती है। हवा की वजह से ही कोई चीज़ जलती है। It helps in burning of the fire तो यह क्या करती है? आग को जलने में मदद करती है। और मैं आपको बता दूँ कि कोई भी चीज़ जलती है, आग जलती है ना तो उसके लिए ऑक्सीजन रेस्पॉन्सिबल होती है। ऑक्सीजन की प्रेजेंट में ही कोई भी चीज़ जलती है और कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंट में कोई भी चीज़ बुझती है। तो जलाने का काम कौन करता है? ऑक्सीजन। और बुझाने का काम कौन करता है? कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है? देखते हैं try it take two candles and light them तो आप दो मोमबत्तियाँ लो और उनको जलाओ। Cover one of the two candles with a glass और उन दो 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 कैंडल जलाई आपने तो आप क्या करो, एक कैंडल के ऊपर ग्लास उल्टी रख दो उसके ऊपर। It will be seen that candle covered with a glass is put off आप क्या देखोगे कि जिस कैंडल के ऊपर आपने ग्लास को उल्टा रखा था ना, वो क्या कैंडल क्या है? थोड़ी वो बुझ जाएगी, ठीक है?
Proof it so happens because the candle covered with glass does not get air. यह क्यों संभव हुआ? यह क्यों हुआ? क्योंकि जब आपने उस ग्लास को कैंडल के ऊपर कवर किया तो फिर उस कैंडल को जलने के लिए हवा नहीं मिल रही थी, इसलिए वो क्या हो जाती है? बुझ जाती है। तो इससे प्रूफ होता है कि किसी भी चीज को जलने के लिए हवा की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो ये आपके chapter हो गया कौन सा? प्रॉपर्टीज ऑफ एयर। आप अच्छे से वीडियो देखोगे तो आपको अच्छे से chapter समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो अब हम इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। ओके, पहला ए है tick the correct answer. A में पहला है air pushes in one direction, two direction, all directions. तो हमने पढ़ा था air pushes in all directions. तो आप सी पे टिक लगा लो फर्स्ट के, फर्स्ट में सी पे टिक लगा लो ऑल डायरेक्शंस। फिर है second, air is a mixture of dash gases. तो एयर कैसी गैसों का मिक्सचर होता है? कलरफुल या कलरलेस या होलो? तो कलरलेस गैसों का मिक्सचर होता है ना, इसीलिए एयर क्या होती है? इनविजिबल होती है। तो आप सेकंड में लगा लो ए कलरलेस। उसके बाद है तीसरा, air is invisible, partially invisible या विजिबल। तो सबको पता है एयर क्या होती है? इनविजिबल। तो थर्ड का ए, थर्ड में भी ए पे टिक लगा लो आप। ठीक है, उसके बाद है four, helps in burning of an object. तो कौन है जो किसी भी ऑब्जेक्ट को जलने में मदद करता है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन। तो मैंने chapter में बताया था जलने के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल होता है? ऑक्सीजन, और बुझने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, ध्यान रखना। तो आप फोर्थ में सी टिक कर लो, ऑक्सीजन। ठीक है, तो पहले में ऑल डायरेक्शंस, सेकंड में कलरलेस, थर्ड में इनविजिबल और फोर में ऑक्सीजन। तो ये आपके हो गया टिक द करेक्ट आंसर। उसके बाद है B, fill in the blanks. इसमें देखो इज नेसेसरी फॉर ब्रीथिंग, तो ब्रीथिंग के लिए क्या जरूरी है? एयर। तो आप पहले में फिल कर लो एयर। फिर है is exerted by the air, तो हवा के द्वारा, अ, किस एग्जर्ट किसको किया जाता है? प्रेशर को। तो सेकंड में आ जाएगा प्रेशर। तीसरा है एयर ऑक्यूपाइज स्पेस, तो थर्ड में आ जाएगा स्पेस। फोर्थ है एयर हैज वेट, तो फोर्थ में आ जाएगा वेट। तो फर्स्ट में एयर, सेकंड में प्रेशर, थर्ड में स्पेस और फोर्थ में वेट। ये आपकी ब्लैंक में आ जाएगा। अब आप आ जाओ नेक्स्ट पेज पे।
नेक्स्ट पेज पे आ रखा है आपका सी मैच द कॉलम. तो अब आपको एक तरफ आपकी गैसों के नाम दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनका दे रखा है कि कितने परसेंट है ये। तो मैच करवाते हैं, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को सी से मैच करवाओ 78% नाइट्रोजन। अदर गैसेस को आप ए से मैच करवाओ 0.1% और ऑक्सीजन को आप बी से मैच करवाओ 21%। ठीक है, उसके बाद है डी। तो आपको इसमें क्या करना है, वन वर्ड में आंसर देना है, वन या फिर टू वर्ड्स ले सकते हो आप। तो इसका डी का फर्स्ट है air can not be seen as it is, हवा दिखाई नहीं देती है इसलिए ये क्या है, इनविजिबल। तो आप फर्स्ट में फिल करोगे इनविजिबल। सेकंड है air has a lot of, हवा में क्या होता है, लॉट ऑफ वेट, हवा में काफी वेट होता है, तो सेकंड में आप फिल करो वेट। तीसरा है एयर एग्जर्ट्स, हवा क्या करती है, एग्जर्ट्स प्रेशर, प्रेशर डालती है। ठीक है, तो थर्ड में आ जाएगा प्रेशर। फोर्थ है एयर ऑल्सो ऑक्यूपाइज, हवा, हवा भी क्या ऑक्यूपाई करती है, स्पेस, हवा भी क्या लेती है, जगह लेती है। तो फर्स्ट में इनविजिबल, सेकंड में वेट, थर्ड में प्रेशर और फोर्थ में स्पेस। फिर है E, answer the following questions. तो आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो पहला है mention some of the features of air. तो इसमें आपको हवा के जो फीचर्स हैं उनको मेंशन करना है, उनका नाम बताना कि कौन-कौन से फीचर होते हैं। तो लिखा है मैंने, देखो, some of the features of air are weightage of air, air and gases, air and life, air occupies space, air exerts pressure, inflammable, air pushes in all directions. ठीक है, अब देखो सेकंड है how can it be said that air has weight. आप कैसे कहोगे कि हवा में वजन होता है? तो इसके लिए आप आ जाओ पेज नंबर 26 पे, मतलब जहाँ चैप्टर स्टार्ट हो रहा है ना वहां पे देखो। इसमें फर्स्ट पॉइंट है वेटेज ऑफ एयर। तो यहाँ एयर है सर्टेनली वेट से लगाओ और 1 2 3 4 लाइन, ये जहाँ पे पैराग्राफ खत्म हो रहा है डिफ्लेटेड बॉल यहाँ तक, यह है सेकंड का आंसर। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आपके prove with the help of an experiment that air occupies space. तो आपको एक एक्सपेरिमेंट की हेल्प से प्रूव करना है कि हवा स्पेस लेती है, स्पेस ऑक्यूपाई करती है। तो उसके लिए भी आप पेज नंबर 26 पे आ जाओ।
उसके लिए आपको क्या करना है, देखो आपका ये जो फोर पॉइंट है, एयर ऑक्यूपाइज स्पेस, इस पॉइंट की फोर थर्ड लाइन है, सॉरी एयर ऑक्यूपाइज स्पेस इस पॉइंट की थर्ड लाइन है। It is proved from the fact, ये दोनों लाइनें, यहाँ दूसरी लाइन खत्म हो रही है ऑक्यूपाइड स्पेस यहाँ तक, यह है थर्ड का आंसर, ठीक है। उसके बाद हम फोर्थ क्वेश्चन में आते हैं, what is the role of air in breathing. तो इसने पूछा है कि हवा का ब्रीथिंग में क्या रोल होता है। तो इसके लिए भी आप पेज नंबर 26 पे आ जाओ और इसका थर्ड पॉइंट है एयर एंड लाइफ। तो इसमें आप ये जहां से शुरू हो रहा है ना लिविंग बीइंग सर्वाइव, यहां से लेकर यहीं के इसी लाइन के नीचे मिड में नीडेड फॉर ब्रीथिंग, यहां तक आपको करना है। यह है फोर्थ का आंसर। समझ में आ गया? मैंने टिक लगा रखे हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये आपका chapter हो गया है पूरा six chapter properties of air. तो आप अच्छे से लर्न करोगे, सुंदर सुंदर राइटिंग में वर्क करोगे। ओके।